अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों के तमाम जो डाउट्स हैं केक स्पंज बनाने में, तो वो मैं क्लियर करने के लिए आई हूँ। इससे पहले जो है ना मैंने चॉकलेट स्पंज जो है ना आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। उम्मीद करूँगी आज की वीडियो में भी आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार दिखाएंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ vanilla cake sponge, जो कि बहुत इजी तरीके से मैं बनाऊंगी। काफ़ी लोगों को डाउट होता है कि ग्राम्स हमें समझ में नहीं आते हैं और किसी के पास जो है ना, हर किसी के पास मेजरमेंट कप्स नहीं होते हैं। तो आप लोगों की आसानी के लिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मैंने दो इक्वल साइज़ के कप लिए हैं, जो कि कप केक के कप्स होते हैं। नॉर्मल आप किसी साइज़ का भी ले सकते हैं, आप चाय के कप भी ले सकते हैं, कोई कटोरी भी ले सकते हैं, उसी के साथ आप जो है ना अपना मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है 1 कप मैदा, बिल्कुल लेवल मैंने लिया है, और 1 कप चीनी और अंडे मैंने लिए हैं 2, और वनीला एसेंस, और केक मोल्ड मैंने ऑलरेडी रेडी किया है, और यहाँ ओवन को भी मैंने प्री हीट होने के लिए रख दिया है। तो अब यहाँ जो है ना हम अपना बैटर तैयार करने के लिए सबसे पहले लेंगे 2 अंडे, और यहाँ मैंने 2 अंडे ले लिए हैं। और इसमें जो है ना मैं 1 कप शुगर ऐड करूँगी। आप चाहें तो ग्राइंड कर लें या फिर ऐसे ही ऐड करें। और आज जो है ना मैं इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ नहीं कर रही हूँ। और साथ साथ यहाँ मैंने 1 टेबल स्पून के जितना वनीला एसेंस ऐड कर दिया है। और अब मैं इसे इतना बीट करूँगी, इतना बीट करूँगी कि ये जो है ना क्रीमी टेक्सचर में आ जाए, फॉर्म टाइप जैसे बने ना, स्टिफ पीक्स वगैरह बनते हैं जिस तरह से, ताकि हमारा स्पंज जो है ना अच्छे तरीके से फूल जाए। आप अंडों और शुगर को इतना बीट करें कि इसका कलर जो है ना लाइट हो जाए। और ये देखिए आप लोगों को क्रीम की तरह नज़र आ रहा है। तो इसमें जस्ट अंडे हैं 2 और 1 कप चीनी और 1 टेबल स्पून वनीला एसेंस। आप इसको इतना मिक्स करें कि इसका कलर चेंज हो और ये फॉर्मी टेक्सचर में आ जाए। और एक सवाल ये भी था कि आप जो है ना बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा क्यों नहीं ऐड करते। तो मैं शेफ़ नईम के रेसिपी से जो है ना मैंने सीखा है, तो वो कभी भी चॉकलेट और वनीला स्पंज में जो है ना बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ऐड नहीं करते हैं। और स्पंज इतना अच्छा बनता है, आप लोगों के सामने मैंने पहले भी बनाया था और आज के वीडियो में भी आप लोग देखेंगे कि कितना स्पंज जो है ना सॉफ्ट और क्या कहते हैं स्पंजी होगा। तो मैं ऐड नहीं करती हूँ, लेकिन अगर आप लोग ऐड करना चाहें तो कर लें। और मैदे को हमेशा छान के डाला करें, इसके अंदर जो क्रम्स वगैरह होते हैं, ताकि हमारे बैटर में कोई लम्स ना हो। ये देखें आप लोगों को गुठलियाँ टाइप नज़र आ रही, तो आप इन्हें रिमूव कर दें। और इनको अच्छे तरीके से जो है ना आप कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करें, चाहे आप अपने हाथों से जो है ना मिक्स करें। बस ये ध्यान दें कि इसको बहुत ज़्यादा मिक्स भी नहीं करना, वरना हमारा स्पंज जो है ना थोड़ा सा थिक और सख्त टाइप का होगा, सॉफ्ट नहीं होगा।
और हमारा बैटर जो है ना बहुत अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं है, बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं है। बस अब इसे मैं मोल्ड में ट्रांसफ़र करूँगी और साथ साथ मैं इसे इक्वल भी करूँगी। और आप चाहें किसी स्पैचुला से इसे जो है ना बराबर कर लें या जस्ट टैप टैप कर लें, तो उससे भी जो है ना एयर बबल्स नहीं बनेंगे। और अब ये देखें माशाल्लाह से अभी से जो है ना ये जाग बन रहे हैं, इसमें फॉर्म देखें आप इसका बहुत ही अच्छे तरीके से बन के तैयार होगा इंशाल्लाह। और यहाँ मेरा ओवन जो है ना मैंने 10 मिनट पहले ही प्री हीट होने के लिए रख दिया है। और 25 मिनट के बाद ये देखें हमारा केक ऑलमोस्ट जो है ना राइज़ हो चुका है। अब बस इसको निकालने की देरी है, इसको निकालने के बाद मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। केक जो है ना मैंने ओवन से निकाल दिया था और कुछ देर मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता कि केक किस तरह से रेडी है, क्या इसकी जो है ना पहचान है, तो ये देखें साइड से जो है ना केक मोल्ड को छोड़ देता है। और आप स्टिक से भी चेक कर सकते हैं। अगर आपका नाइफ़ या स्टिक साफ़ हो तो आप समझ लें आपका केक अंदर तक जो है ना अच्छे तरीके से बेक हो चुका है। माशाल्लाह से देखें इसकी हाइट भी अच्छी है और माशाल्लाह इसका स्पंज इतना सॉफ्ट है। आप लोग चेक करें और देखें माशाल्लाह कितना सॉफ्ट और स्पंजी इसका स्पंज बना है। जस्ट 3 चीज़ों से, अंडा, मैदा, वनीला एसेंस और चीनी। कोई एक्स्ट्रा मैंने इसके अंदर चीज़ ऐड नहीं की है। और एक टिप और मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जो कि बिगनर्स को बहुत काम आएगी। आप जो है ना केक के जब लेयर करने वाले होंगे, अगर आप यानी जानते हैं तो आप नाइफ़ से इसके 2 या 3 लेयर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो आप साइड से जो है ना चारों तरफ एक कट लगा लें नाइफ़ से और एक धागा लें और धागे को इन कट्स के अंदर जो है ना फंसा के इसको खींचें, एक साथ ही खींचेंगे तो आपका केक टूटेगा भी नहीं और इतने बिल्कुल जो है ना इक्वल साइज़ के लेयर कट होंगे। अभी मैं आप लोगों के सामने कर रही हूँ। देखिए मैंने कट तो लगा लिए थे, अब एक सिंपल सा धागा लेके मैं यहाँ पे इसके अंदर जो है ना फंसा के मैं इसको एक साथ करके जो है ना खींचूँगी। और एक बात और, अपना जो दूसरा हाथ है आप इसके ऊपर यूँ थोड़ा थोड़ा दबा के, ताकि आपका केक जो है ना टूटे नहीं। इसको एक साथ ही आप खींचेंगे तो आप देखेंगे इसके लेयर कितने अच्छे तरीके से इक्वल साइज़ में कट होंगे।
ये देखें आराम आराम से मैं खींच रही हूँ और धागा आराम आराम से ये बाहर आ गया है। बस आपको ये ध्यान रखना है, आपने हाथ ऊपर रखना है। और माशाल्लाह ये देखें इक्वल जो है ना लेयर कट चुके हैं। आप इसी तरह से 2 या 3 लेयर कर सकते हैं। और माशाल्लाह स्पंज चेक करें, बहुत ही सॉफ्ट है। I hope कि आज की रेसिपी जैसे तैसे मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। मैं जानती हूँ मुझे अच्छे तरीके से बोलना नहीं आता, लेकिन बस ये है कि मैं जो है ना अपनी छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मुझे खुशी होती है आप लोग इतना प्यार दिखाते हैं, वीडियोस को लाइक करते हैं, वॉच करते हैं। तो इसी तरह से मेरी हर एक वीडियो को जो है ना आप लोग वॉच किया करें, लाइक करें, शेयर करें। और जो जो चीज़ें मैं सीख रही हूँ और जो जो चीज़ें मैंने सीखी हैं वो तमाम जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों का भी फ़ायदा हो। उम्मीद करूँगी आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और ये देखिए मेरे बेटे को भी बहुत ही जो है ना क्रेविंग हो रही है कि जल्दी से आप जो है ना हमारे लिए पेस्ट्री बनाएं, तो ज़रूर मैं पेस्ट्री बनाऊंगी थोड़ी देर के बाद, जब ये बहुत अच्छे तरीके से ठंडा होगा तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मैं।